वेलकम डू मोटो कोइस्टर आज डिब्यू करने वाले है किया करेंज की तो यह है तो MPV लेकिन आपको लग सकता है यह SUV है और यह किया बताता है यह RV है Recreational Vehicle तो यह जो करेंज जो मोडेल है यह आपको बहुत साई चीज है जो इस सेगमेंड में इस प्राइज रेंज में आ आपको बहुत सारे चीज ऐसा मिल जाता है जो आपको अच्छा लागने ही बला है तो वही चीज हम डिसकास करेंगे आपको बताएंगे क्या-क्या चीज है जो आपको अगर आप आटीगा या तो XL6 खरीदने की सोच रहे है तो भी आपको सोचने पर मजबूर करेगा या त हो जाती है तो क्या है कार में क्या आपको अच्छा लगेगा चलिए देख लेते हैं अच्छा लगेगा इसका डिजाइन यहां पर देखिए यहां पर पूरा फूली एलिडी ट्रीटमेंट आपको देखने को मिल जाता है headlamps, fog lamps and DRLs with indicator तो बहुत अच्छी चीज़ है यह बहुत अच्छा लगने वाला है उसकी साथ साथ यह क्रोम का ट्रीटमेंट टाइगा नोस ग्रिल जैसा यहां पर ग्रिल दिया गया है और यहां पर क्रोम का ट्रीटमेंट यहां क्रोम है यहां क्रोम है बहुत अच्छा लगने वाला है यहां पर किया का लोगो मिल जाता है साइ्ट प्रोफाइल की बात करें तो साइट प्रोफाइल में भी यहां पर आपको वार वीम जो है उसके साथ बख़लिंकर इंडिकेटर्स यहांपर आपको देखनेको मिल जाता है और यहां पर भी क्रोम का इस्तमाल बहुत अच्छे से किया गया है ड्राईव हर पोजिशन म बहुत अच्छा लग रहा है ये chrome और उसके साथ ground clearance की बात करें तो यहाँ पर आपको बहुत अच्छा खासा ground clearance मिल जाता है जो कि 195 mm की ground clearance यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है रूप रेल्स जो है थोड़ा sporty इसको looks देता है बहुत अच्छा देखने को लग रहा है उसकी साथ साथ rare profile की बात करें तो यहाँ पर आपको defoggers डी wipers यहाँ पर मिलता है यहाँ पर किया का नया लोगो यहाँ पर मिल जाता है karen's का badging यहाँ पर मिल जाता है यहाँ पर भी अच्छा खासा chrome का इस्तेमाल किया गया है यहाँ पर आपको reflectors देखने को मिल जाता है और rare spoiler यहाँ पर मिलता है उसकी साथ boot space की बात करें यहाँ पर आपको अच्छा खासा 216 L का boot space देखने को मिलता है जो इस segment में किसी भी car म इतना अच्छा खासा बूट स्पेस आपको देखने को नहीं मिलता है, उसके साथ यहां पर थोड़ा सा जगा दिया गया है, और स्पेयर विल यहां पर है, नीचे की तरफ प्रेयर विल अपको देखने को मिल जाता है, और यह खोलने के लिए आपको बस यहां से इस चीज को कर जाता है, इसको उपेन करके घुमाना है, बस वो नीचे हो जाता है, भुल की पात करे, तो विल साइज यहां पर आपको एशीब За6 seráज गंगा, विल साइज देखने को मिल जाता है, इसके इंजिन वेरियेंट यहां पर आपको तीनों इंजिन वेरियेंट आपको quería करेंट मिलता है 1.5 लीटर पेट्रोल इंजिन के साथ किया करेंस आपको उपलब्ध हो जाता है उसके साथ 1.4 लीटर टार्बो पेट्रोल में भी किया करेंस आपको उपलब्ध हो जाता है और 1.5 लीटर डिजल इंजिन में भी आपको किया करेंस मिल जाता है तो जहां पर पेट्रोल वारियेंट की बात है 1.5 लीटर पेट्रोल इंजिन से आपको 115 पीस की पावर वही पर आपको तार्बो पेट्रोल चूज करते है तो थोड़ा ज़्यादा पावर आपको मिल सकता है वहाँ पर आपको 140 बहपी का पावर देखने को मिल जाता है और इसके साथ 1.5 लीटर जो डीजल मोडल है उसमें आपको बहुत अच्छा टॉर्क देखने को मिल जाता है उसके साथ-साथ 115 बह Вас भी का पावर देखने को मिलता है तो वह भी बहुत सएई है इस प्राइज रेंज में क्योंके किया का जो पेट्रोल और डीजल का जो वैरियंट है, दोनों का जो टॉप मोडेल है, उसका प्राइस रेंज एक दम सेम आता है, तो बहुत अच्छा है, और डीजल में आपको जो सबसे अच्छी चीज़ देखने को मिलेगा, वो है इसका माइलेज, डीजल में बहुत दी भैलू फॉर म करनी है, इसका माइलेज डीजल में आपको ARAI सार्टिफाइड माइलेज जो है, 21.3 किलोमीटर की माइलेज आपको देखने को मिलेगा, जो बहुत बढ़िया माइलेज है, जहां पर इंडिया में हारे कार में सेप्टी अभी एक कॉंसान है, तो सेप्टी की मामले में किया क बहुत आगे है, क्योंकि यहां पर आपको हर एक फिल में डिस ब्रेक देखने को मिल जाता है, जो एक बहुत अच्छी चीज है, उसकी साथ-साथ, ABS, EVD यह तो मिलता ही है, इसके साथ आपको मिल जाता है, हिल एसिस्ट मिल जाता है, अगर आप पहारी रास्तों में रहते है पहारी रास्तों में आपको चड़ना होता है, तो यह आपको बहुत अच्छा लगने वाला है, उसके साथ आपको मिल जाता है, इलेक्ट्रोनिक स्टेबिलिटी मैनेजमेंट, जो बहुत अच्छी चीज है, सेटी की मामले में बहुत आगे है किया केरेंस, और आगर आप इ विंडोस की कंट्रोल मिल जाता है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा हाट प्लास्टिक मिलता है, लेकिन यहाँ पर आप देखिए, लेदरेट टैच है, और यहाँ पा स्टीची इन देखिए, यह जो है क्वालिटी, बहुत बढ़िया क्वालिटी यहाँ पर आपको मिलता है, और स्पेस की मामले में, स्पेस ही स्पेस है, यहाँ पर आपको तीनों बोटल, मतलब वन लिटर की बोटल रखने की जगा यहाँ पर मिल जाता है, यहाँ पर आपका छोटा सा एक स्पेस है, टीसू बागरा रखने के लिए, यहाँ पर आपको स्पेस मिल जाता है, उसकी साथ साथ यह देखिए, बोस का स्पीकर, जो बहुत सारी प्रीमियम कार में भी आपको नहीं मिलता, बोस का एंट स्पीकर यहाँ पर आपको मिल जाता है, उसके साथ देखिए, यहाँ पर आपको steering जो है इसमें आपको right side में cruise control मिल जाते है left side में आपको total multimedia controls मिल जाते है उसकी साथ-साथ यहाँ पर देखिए जो आपकी headlight की controls यहाँ पर दिया गया है और seat जो है driver seat यह भी adjustable है इस range में आपको friend में दोनो ventilated seat मिल जाते है बहुत ही आराम दायक है seat और seat यहाँ पर headrest मिल जाते है adjustable है अच्छा है और seat की जो कुछनी है leg space है यह भी बहुत अच्छा लगने वाला है under tight support भी बहुत अच्छा है साथ में यहाँ पर जो cluster दिया गया है instrument cluster यह बहुत अच्छा लगने वाला है fully digital है यहाँ पर आपको left side में हार एक चीज left and right side में हार एक चीज आपको देखने को मिल जाता है जैसे कि speedometer, tachometer, trip meter distance to empty और साथ में आपको यहाँ पर आपको tire pressure monitoring system देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको map, navigation, phone voice memo, climate control हार एक चीज, media, kya connect, setting यहाँ पर आपको मिल जाता है तो setting में और क्या क्या है setting में आप vehicle की कुछ settings change कर सकते है यहाँ पर sound की setting change करते है user profile, voice recognition, display यह सब आपको मिल जाता है बहुत अच्छी चीज है इसका और इसका जो visibility है इसका visibility भी बहुत अच्छा है आपको key वगरा कुछ रख सकते है उसके साथ साथ इसमें आपको USB charger मिलता है 12 ball की socket मिल जाता है यहाँ पर यहाँ पर type C charger है और बहुत सारे यहाँ पा space दिये गया है यहाँ पर आप अपना mobile रखके charge कर सकते है यहाँ पर globe box है अच्छा खासा जगा है यहाँ पर और IT का जो AC vent है यह अपको पूरा एक unit में मिलता है लेकिन है यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर है लेकिन देखने में आपको लगेगा यह पूरा एक single unit में दिया गया है dashboard यहाँ पर भी बहुत अच्छा प्लास्टिक का यूस किया गया है IRVM की क्वालिटी देखिए बहुत अच्छा है और उसकी साथ साथ आपको यहाँ पर सनवाइजर देखने को मिलता है और यहाँ पर भी सनवाइजर है उसके साथ यहाँ पर एक मिरर देखके रखा है जो हारे कार में रहता है और यहाँ पर लाइट दिये गये है बहुत अच्छा है और यहाँ पर आपको संरूप देखने को मिल जाता है जो पैनरोमिक संरूप तो नहीं है लेकिन स्काइलाइट संरूप है और यह बहुत अच्छा भी है बहुत एरी है इसका gear lever देखिए यह manual है इसका gear lever भी बहुत अच्छा है seat की cushioning अपको बहुत बढ़िया लगने वाला है just amazing fantastic यहाँ पर आपको armrest मिल जाता है और armrest की नीचे भी थोड़ा जगा यहाँ पर दिया गया है यहाँ पर एक ट्रे है इसको हटा दीजिए तो बहुत सारे स्पेस यहाँ पर आपको मिल जाते हैं कुछ भी रख सकते हैं space and premiumness मुझे आभी तक कुछ भी चीज का ऐसा फिल नहीं हुआ करना इसके यहाँ पर कुछे कमी है और कुछ होना चाहिए था ऐसा अभी तक कुछ भी फिल नहीं हुआ और भी कुछ चीज है मेरे साथ है मेरी दोस्त सुमित जी तो उनसे मैं कुछ कुछ जानना चाहूंगा और भी कुछ बताना चाहेंगे थोड़ा सुमी जी थोड़ा हाई कर दो हाई इस गारी में आपका जो पहले हम दिखाएंगे इसमें आपका ट्रियॉन नेवी ब्लू कलर का लेदर रापिंग विद फ्लैट बॉटम स्टेरिंग मिल रहा है इस गारी म कुछ कंट्रों भी इसमें विद रुबर सिस्टे यसमें अब जो देख रहा है इसमें सी कंट्रों के लिए इस में एक इनिएग चीज दिया हुआ है जो एक शांदर बटन स टेम्परेटर कंट्रोल विद एर ब्लौर कंट्रोल सब इकसात में है विद यह जो option यह सब फेद यह यहां से on होता है जो driver seat and co driver seat with three air blow adjustable इसमें option है पर से आप जो देख रहे हैं यह और सिस्टेम है हम लोग गारी चलाते चलाते मानलीजी कोई signal में गारी खड़ा है तो खड़ा होने के time आपको लग रहा है जो गारी आपका पीछे में कोई आया है गारी में पीछे कोई आया ह आपका सब कुछ कंट्रोलिंग बगेरा सब कुछ लेकिंग विद उपर से भी आपका पूरा पीछे का जो बंपर टू बंपर आप देख सकते है इस फैंटास्टिक फीशेर्ज विद पार्किंग सेंसर आप फ्रॉंट का भी ओन कर सकते है और ऑफ भी कर सकते है यह बहुत अच्छी चीज है और यहां पर आपको एक का फोल्डर भी मिल जाता है जो मुझे बहुत अच्छा लगता है और इसका चीज है इसमें पर्फ्यूम जो डिफ्यूसर जो हम लोग जो एक्स्टरनल पर्फ्यूम लगाते है उसके लिए भी यहां पर ऑप्शन दिया हुआ है घृइक के लिए से और एजब के लिए से और अचेज जो है यहाँ पर आपीड idee सब्ला तोइं आप्शन अंग किया कनेकट जो अपको घृफ्यूम अप्शन में मिल जा रहा है किया करें अप्शन जिसमें आपको 66 फूचस मिल रहा हैं सेस्टी फिचर तो आपका है घार सथा टाइगडिर के पिघन क्या देख़ार त्राइब करें सब्सक्राइब मुइवाईल में अपरी ज़ए आपके वसक्राइब करते हैं इसकानचर dislod经त उप्षिकel सब्सक्राइब खेस असनों लिए नरप पर आक की सबनाच सब्सक्राइब automatic option में आपको गारी start and stop ये दोनों option भी आपको मिल रहा है तो इसमें जो driver की पिछे वाला seat है देखिए यहाँ पर आपको बहुत एक unique चीज मिल जाता है जो बहुत premium कार में भी आपको नहीं मिलता है यहाँ पर आपको air purifier मिल जाता है यह purifier जो है यह virus और bacteria को किल करता है बहुत अच्छी चीज है बहुत unique भी है और space देखिए यहाँ पर मेरी height की हिसाब से मैंने driver seat को adjust किया था और थोड़ा पीछे की तरब भी है यह seat तो मुझे कुछ भी दिक्कत नहीं हो रहा है और lake space तो बहुत अच्छा है उसकी साथ-साथ under thigh support भी बहुत अच्छा है और head room भी बहुत अच्छा है उसकी साथ यहाँ पर एक AC vent आपको देखने को मिल जाता है उसकी साथ-साथ यहाँ पर आपको AC की control मिल जाते है AC vent यहाँ पर है AC की control आप blower को control कर सकते है यहाँ से और यहाँ पर आपको type-c charger दोनों charger देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको space दिया गया है phone बगरा कुछ रखने के लिए आप आराम से रख सकते है अब तक की जितनी भी car MPV car आपने देखी होगी आपको देखने को मिला होगा left side में जो second row का seat होता है यह seat foldable होता है यह fold करके आप आसानी से चड़ सकते है लेकिन यह only car है जो आपको right side का second row का right side का seat भी आसानी से आप fold कर सकते है और यहाँ पर चड़ सकते है देख लीजिए यह seat भी foldable है इसको मैंने fold किया और आसानी से चड़ गया देखे यहाँ पर पर आराम से हमको लेक स्पेस की कोई भी कमी नहीं दिख रहा है और हेड रूम की तो बात ही नहीं है, बहुत अच्छा थासा हेड रूम इहां पर दिया गया है, पैनोरामिक संडूप देने से हम लोग का गारी का जो फोर पीलर है, इसमें पीलर नहीं रह सकता है, यूपर से होता है साइट से इंपेक्ट होगा तो यह ग्लास पहले क्रैक होने का चांसे 90% रहता है, इस ही के कारण किया कंपणी इसको ध्यान देके सब कुछ फीचर्स, विप 10 सेफटी फीचर्स, 6 एर बैक के साथ, बेस मॉडल से लेके, और टॉप मॉडल में सिफ संरूप एड किया है, अल्ली प्रेमियम और लग्जरी के लिए, किया कारेंज की एक स्पेशल यूनिक फीचर्स, जो आपको आदर्स, MPV, SUV, किसी भी कार में आपको देखने को अभी तक नहीं मिला है, तो देख लीजिए, सेकेंड रो तो मेरा पहले से फोल्ड किया हुआ था, अभी देखिए, इसको भी मैंने फोल्ड कर दिया, तो देखिए, स्पेस कितना बन जाता है, यहाँ पर इसको उठाईए, और रात को सो जाईए, कुछ भी दिक्कद नहीं है, बहुत अच्छी चीज है, और बहुत सार लागेज भी आप केरी कर सकते है, एक साइकल भी है, आसानी से आप केरी कर सकते है, चलिए अभी इसको स्टार्ट करते है, और इसको चला के देखते है, राइडिंग कमफोट कैसा है, किया करेंस का, थोड़ा लॉंच कर दिया, कार को, स्पीट तो एक दब मक्खन की तड़ा यह स्पीट पकड़ लेता है और यह ग्लास एरिया है बीजिविलिटी की बात करें तो बहुत अच्छा है कहीं पर भी आपको ब्लैंक स्पोर्ट देखने को नहीं मिलता है और सीट सीट की मामले में बहुत आगे है बहुत अच्छा है स्टेरिंग बहुत स्मूथ है इसकी साथ साथ स्वाट कलाच यहां पर आपको देखने को मिल जाता है थोड़ा ब्रेकिंग भी हम टेस्ट कर लेंगे कैसा है इसका ब्रेकिंग बहुत एग्रेसीब ब्रेकिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है इसका जो बीजिबिलिटी है रियर फाइकिंग कैमेरा की डिस्प्ले देखिए यहाँ पर आपको मतलब आप इसमें भी चला के घर तक पहुच जाएंगे इतना बीजिबिलिटी इसका अच्छा है तो इसका जो सास्पेंशन है अभी तक आपने जितना भी कि MPV चलाए हुए है कॉम्पिटिटर ब्रैंड्स की बात कर रहा हूं उससे कहीं गुना ज्यादा आपको सास्पेंशन एंड स्टेबिलिटी देखने को मिल जाता है और स्टेरिंग मानिए अगर आप हैजबेक चलाते हैं और अटक से आपको यह कार आपको दिया जाता है च इसका स्टेरिंग भी बहुत स्मूथ है गियर देखिए गियर कितना स्मूथ है यहां पर कुछ भी दिक्कत नहीं है एक भी चीज मुझे नहीं लगा कि यह चीज होना चाहिए था यह चीज की कमी है तो आराम से आप इस कार को कंसीडर कर सकते हैं इस प्राइज रेंज में क कार देखना हो टेस्टराइड लेना हो या तो फोरी रहेगा तो चले आइए सेली का मोटो-कॉप जो हडा में है और सोलेग मेंभी है तो यह आप आईये आप अपना टेस्टराइड बूक कीजिये और आपको कुछ भी क्वायईरी रहेगा तो पूछ लिजिए मैं ड्रेस स देता हूँ, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए थेंक यू